यदि हमें सुखी जीवन जीना है तो हमें दूसरों से तुलना नहीं करनी चाहिए। जब भी आप दूसरों से तुलना करोगे तभी आप overthinking के शिकार हो जाओगे। अगर दूसरा व्यक्ति आप से नीचे लेवल का है, आपको मन में खुशी होगी और आप इस खुशी में आल्सी का जीवन जीने लगोगे। यदि तुलना करने वाले व्यक्ति आप से उपर लेवल का है तो फिर आप अपने आपको नेगेटिव सोच में डाल दोगे। दोनों स्थिती हम सभी के जीवन के लिए नुकसान दायक है, हमें अपने वर्तमान स्थिती से संतोश करना चाहिए, इसका मतलब यह नहीं कि हमें आगे बढ़ने के लिए प्रयास नहीं करनी चाहिए, जिस प्रकार चिंता और चिंतन दोनों शब्द में अंतर है, ठीक उसी प आप अपनी वर्तमान स्थिती से संतुष्ट नहीं रहते हैं, तो हमारा किसी भी अन्य कामों में मन नहीं लगेगा और हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। पथर तोड़ने का काम करता था, वह घर से थोड़ा दूर बड़े से परवत के पथर तोड़ता और अपना जीवन यापन करता। एक दिन उस वेक्ति ने सोचा कि क्या हम जीवन भर यही काम करते रहेंगे, क्या हमारे जिंदगी में कभी आराम नहीं मिलेगा। बात सुनते ही उनके मन में एक असंतुष्टी की भावना उत्पन हो गई और वह अपने आपको कोसने लगा, असंतुष्टी की भावना के कारण उसे रातों में नीद आना बंध हो गई। वह हमेशा सोचने लगा कि मुझे बड़ा बनना है। एक रात जब वह सो रहा था तो उसने एक सपना दिखाई दिया। जब वह पत्थर तोड़ने जा रहा था उसे रास्ते में एक बड़ा सा बंगला दिखाई दिया। उन्होंने सोचा ये बंगला ही सबसे बड़ा है, ये मेरे पास होना चाहिए। वह बहुत देर तक बंगले को देखता रहा। कुछ देर बाद एक व्यक्ति आया, जिसको सभी लोग फूलों की माला पहना रहे थे और जैकारा लगा रहे थे। वह व्यक्ति कोई राजनेता था, उस पत्थर तोरने वाला ने सोचा कि ये बंगला तो बड़ा नहीं है। बड़ा तो वह व्यक्ति है जिसको सब इतना आदर सत्कार कर रहे है। अब वह पत्थर तोरने वाला व्यक्ति सोचने लगा कि नहीं मुझे अब नेता बनना है। बंगला और नेता को धूप में खड़े होकर देखते देखते पत्थर वाला पसीना से तर्बतर हो गया, फिर उसने उपर देखा उसे सूरज दिखाई दिया, तब उसने सोचा कि सबसे बड़ा ये सूरज है, जो इतना उपर चमक कर सबको रोशनी दे रहा है, मुझे भी कित बादल ही सबसे बड़ा है जो पूरे सूरज को ढग दिया, वह व्यक्ती बादल को देखी रहा था कि हवा का एक ज्छोंका आया और बादल तो दूर ले कर चला गया, पत्थर तोरने वाला व्यक्ती देखता रह गया, ये क्या हो रहा है, हवा का ज्छोंका बादल को के चला गया हमें तो हवा बनना चाहिए क्योंकि हवा के सबसे ताकतवर है ये बात वर पत्थर तोड़ने वाला व्यक्ति सोच ही रहा था कि हवा एक पहार से टकराई और हवा ने अपनी दिशा मोड़ दी इस पहार तस से मस नहीं हुआ यानि पहार में दम है हमें तो पहार बनना है तभी उसने देखा कि एक व्यक्ति आ रहा है और अपने हथोड़ा से उस पहार को टुकरा कर रहा है ये क्या हो रहा है इतना बड़ा पहार जो हवा के विशाल छोंके का रास्ता बदलने के लिए मजबूर कर दिया तस से मस नहीं हुआ उसे एक छोटा सा व्यक्ति तोड़ रहा है व्यक्ति बार बार सोच रहा था नहीं ये नहीं हो सकता ये कभी नहीं हो सकता मुझे पत्थर तोड़ने वाला नहीं बनना है किसी भी हाल में मुझे पत्थर तोड़ने वाला नहीं बनना है क्योंकि वह स्वेम पत्थर तोड़ने वाला व्यक्ति था उसकी सबसे बड़ा मैं हूँ जो इस पहार को तोड़ रहा हूँ. दोस्तों हमारे पास जो चीज अपलब्ध है हम उसकी इज़त नहीं करते हम हमेशा दूसरों को देखते हैं उसके पास क्या है जो हमारे पास नहीं है. इसी चक्कर में हम असंतुष्ट और दिनहीन भावना महसूस करते हैं. यदि आपको जीवन में आगे बढ़ना है तो अपने आपको हमेशा आशावादी बनाए रखें. आशा ही जीवन है. आप जो है ठीक है. कुछ कमी है तो उसे दूर करने का प्रयास करें. कुछ ना कुछ उसमें कमी जरूर होती है. हमें उस कमी को दूर करना चाहिए ना कि असंतुष्ट रहना चाहिए.